इस बड़ी ख़वर आ रही है मारा गया हिजबुला चीफ नसरल्ला इसराइल की सेना ने नसरल्ला की मौत किया है और इसका दावा किया है इसराइल डिफेंस पोर्स ने जानकारी दी है तो बड़ी जानकारी इस वक्त आपको हम दे रहे हैं दरसल यह जो इस्तिती है लगाता बड़ती हुए नजर आती है और इस बीच इसराइल की सेना ने यह दावा किया है कि हजबुला चीफ नसरल्ला मारा गया है उसकी मौत हो गई है और आपको बता दे कि इसराइल डिफेंस पोर्स ने इस बाबत जानकारी भी दी है यह लगातार जो तनाव है और जो युद ह है वो रुकता हुआ नजर नहीं आ रहा है लगातार बंबरसा आए जा रहे हैं गोलिया चलाए जा रहे हैं और तनाव किस्तिती खतम होने का नाम नहीं ले रही है लेकिन इस बीच यह सबसे बड़ी खबर है अंतुराश्ट्री इस तरपर की हजबुला चीफ नसरल्ला मार गया है और इसराइल की सेना ने उसकी मौथ होने का दावा भी किया है और इसराइल डिफेंस फोर्ट्स ने इस बाबत जानकारी भी दी है तो यह बड़ी खबर से इस वक्त हम आपको रुबरु करवा रहे हैं दरसल जो तनाव है और जो युद्दु की स्तिती है वो खतम ह कोने का नाम नहीं ले रही है और लगातार जो है गतिरोद बरकरार है और इस बीच यह सबसे बड़ी खबर निकल कर सामने आई है कि नसर अला मारा गया है तो फ़राल यह बड़ी खबर से इस वक्त हम आपको रूबरू करवा रहे हैं कि किस तरीके से विरोध देखने को मिल रहा है इसराइल की सेना ने मौत होने का दावा किया है नसर अला कौन उसके बारे में भी हम आपको जानकारी दे रहे हैं दरसल हिस्बॉला की सेनी शम्ताओ को और अधिक बढ़ाया नसर अला ने लेबनान में 2018 के चुनाओ दमदार जीत दर्च की थी और हसन नसर अलाओ 92 से हिस्बॉला का चीफ है लेबनान की मजबूत रणीती और सेनी ताकत है तो ऐसे में जब ताकत को खत्म किया गया है तो अब देखना होगा कि युद्ध आगे किस ओर जाता है सेद अबास मुसावी के हत्या के बाद कमान समाली नसर अला ने और हिस्बॉला की सेनी शम्ताओं को और अधिक बढ़ाया गया लेबनान में 2018 की चुनाओ दमदार उस दोरान जीत की थी और अब उसकी मौत की जानकारी निकल कर सामने आई है और इसराइल डिफेंस पोर्स ने इस बावत जानकारी भी दी है तो यहाँ पर कहीं न कहीं यह हिस्बॉला चीफ नसर अला के मारे जाने के बाद अब देखना होगा की आगी की स्तिती क्या रहती है क्योंकि एक मजबूत कड़ी का हत्म होना खात्मा करना यहाँ पर एक सबसे बड़ी चुनाओती थी और अब जब हिस्बॉला की कमान समालने वाला नसर अला का खात्मा हो गया है तो अब यह युद्ध के सोर बढ़ेगा क्योंकि लगातार तनाओ की स्तिती देखने को मिल रही थी और इससे अंतुराश्ट्री इस तर पर बहुत प्रभाव भी पड़ रहा था और क्योंकि नसर अला का मारा जाना कहीं ने कहीं लेबनान में चिंता का विश्च जरूर है क्योंकि हसन नसर अला हिस्बॉला का चीफ था और जब चीफ का मारा जाना तो कहीं ने कहीं सेना को कंजोर जरूर करेगा अब देखना ये होगा कि आगे की स्तिती क्या होती है लेकिन फिलाल इसराइल डिफेंस फोर्स ने इस बाबत जानकारी दी है कि सेना ने नसर अल्ला की मौत का दावा किया है तो ये बड़ी खबर इस वक्त अंतराश्री इस्तर पर क्योंकि युद्ध जो है वो लगातार देखने को मिल रहा था और स्तितिया हर वक्त बदलती जा रही थी फिलाल डावा किया जा रहा है 32 साल से संगटन का चीपता अब आप समझ सकते हैं इस्तरावी सेणा का लेबनान में बेरूट समेत का इलाकोں पर मिसाइल अम्ला जारी है और इसमीट विए आपको ये बेरूट के दहियाश श कहर में रहने वाले लोगों को तुरन्द राका खाली करने को भी कहा है इस्राली सेना का ये कहना है कि इन जगाओं का इस्तमाल इस्बुल्ला और इस्राइल पर हमले के लिए कर रहा है तो वहीं आपको ये भी जानकारी दे दे कि हिस्बुल्ला चीफ हसन नसरला मारा गया है इस्राली सेना का दावा है कि बेरूत पर हवाई हमले में वो धेर हुआ है 32 साल से संगचन का चीत था फिरार राजदानी बेरूत में हमले के बाद एक बिर्जिंग से धुआ उत्ता भी दिखाई दिया गया है और आपको ये भी जानकारी दे दें कि इस्राली मीजे रेपोर्ट में दावा किया गया है कि हिजबुल्ला चीफ हसन नसरला की बेटी जैनब इस हमले में मारी गई है और एजबुल्ला ने जैनब की मौत की पुष्टी नहीं की है इस्राली चैनल बारा ने उसके मारे जाने की सूचना भी दी है आपको जानकारी देदें कि बेरूत में चार इमारतों पर हमला किया गया है और बताए यहीं से पूरे युद्ध की रंड़नीती तैयार की जा रही थी और यहीं पर हमला यहाँ पर किया गया है आपको ये भी जानकारी दे दें कि ये वो इलाका है जहां पर हेड़क्वाटर था इसबुल्ला का इसराइल की निशाने पर ये इसबुल्ला का हेड़क्वाटर आया है और यहीं पर जो है अटेक किया गया है इस हेड़क्वाटर से ही सारे काम जो है वो किये जाते थे और फ अवाई हमले में वो धेर हुआ है 32 साल से संगटन चला रहा था और नजर उस पर बहुत लंबे समय से थी और ऐसे में इजबुला की लीडर्शिप में सिर्फ नसर अला ही बचा हुआ था इससे पहले जो है फुआद शूकर वो भी फोर्स का टॉप कमांडर था मारा गया था और इबराहिम अकील अफिशल प्रिशनल चीफ था वो भी मारा गया था अली काकरीव चीफ कमांडर था साउथ लिबनान का उसकी भी मौत हो गई थी वसीम अल तवील फोर्स कमांडर था उसकी भी मौत हो गई थी और ऐसे में सिर्फ हसन नसला बचा हुआ था जो हिजबु दिखाई दिया बेरूत में हमले के बाद कई बिल्डिंग श्रतिब्रस हो गई है रेस्क्यू टीम मौके पर पहुंची है राहतकारे में जुटी हुई है देसल आपको जानकारी दे दें कि ये जो युद्ध है वो थमता नजर नहीं आ रहा है और क्यूंकि इस बुल्ला च मारा गया हिजबुल्ला चीफ हिजबुल्ला का गेम ओवर इसराइल ने लेमनान में हिजबुल्ला के हैड़कोर्टर पर मिसाईलों की परसाथ कर दी इसराइल ने दावा किया कि उसके निशाने पर हिजबुल्ला चीफ दसल्ला था और उसके बाद जो तस्वीर आई उसमें लेमनान की राज़दानी बेरुत धुमाकों से तहल गया इसराइल की एर स्ट्राइक में बेरुत में छे मारतें दुह सो गली और फिर वो दावा आया जिसने सब के होश उड़ा दिये इसराइल ने दावा किया कि उसके हमले में हजबुल्ला का चीफ नसरला मारा गया जिस वक्ट बेरुत पर हमला हुआ उस वक्ट इसराइल के प्रधान मंत्वी अमेरिका में थे यूनाइटिग नेशन में उनके स्पीज के एक घंटे बाद ही इसराइल ने बेरूत में मिसाइले दागी हमलों को लेकर इसराइल की तरफ से दावा किया गया कि उसे हिजबुल्ला के उस इमारत को निशाना बनाया जहां एंटी शिप मिसाइले रखी थी और इसी इमारत में असरला के होने का भी दावा किया गया इस जाइल की जिस मिसाइले बेरूत में हिजबुल्ला के ठीकानों को निशाना बनाया वो एक घंटी आवादी वाला इलाका था उसके आसपास गैस स्टेशन, पुलिस स्टेशन और स्कूल चर्स थी लेकिन इसराइल ने दावा किया कि उसकी मिसाइल ने ठीक उस इमारत को निशाना बनाया जहां हिजबुल्ला के हतियार और मिसाइले रखी थी और इसी हमले में हिजबुल्ला चीव नसरला के मारे चाने का भी दावा किया गया इसराइल की तरफ से ये भी दावा किया गया कि जहां हमला किया गया महा हिजबुल्ला के टौप अधिकारी मीटिंग करते थे और इसके बाद ही हिजबुल्ला चीफ नसलला से सब्बक नहीं होने का भी दावा सामने आया हलाकि हजबुल्ला के एक करीवी सूत्र ने दावा किया कि नसलला जिन्दा है हलाकि अभी तक ये साफ नहीं है कि नसलला जिन्दा है या नहीं लेकिन इस्ञाय की हमलों से लेबनान पूरी तरह से तहल गया है हमास में तवाही के बाद इस्राइल का पूरा फोकस अब लेबनान में हिजबुल्ला के ठिकानों पर शिफ्ट हो गया है क्योंकि हमास पे इस्राइल की हमलों के बीच हिजबुल्ला ने इस्राइल के खलाब जंग का एलान कर दिया है हezب morale की तरफ से इसराइल के ठिकानों पर कई बड़े हमले किये गए और उसके बाद इसराइल ने हेजotechnology की ठिकानों को निशाना बनाना शूरू किया जबकि नेतनियाओं ने साफ लबसों में खेय दिया है कि लेबनान में हिजबुल्ला के खिलाब उसकी जंग अब नहीं रुकने वाली है और नितन्याओं की इस चेतावनी की तस्वीर अब लेबनान के हर शेहर में दिखने लगी है शुक्रवार और शनीवार की राज जिस तरह से वेरूत में इस्डाइल ने हमला किया उसके बाद लेबनान में चारों तरफ हवाई मची हुई है लेकिन इसके बाद भी हिजबुल्ला की तरफ से हमले नहीं रुके है मतलब साथ है कि अभी जंग और कितरनाग मोर्ड पर पहुचने वाली है